हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस सैनिक समाचार चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे pensioners के लिए एक बड़ी खबर। एक लाख साठ हज़ार pensioners की जो पेंशन पेमेंट है उसके ऊपर लेटेस्ट अपडेट है। pcda ने एक नया लेटर जारी किया है और मार्च की पेंशन जो पेमेंट है उस पर एक बड़ी अपडेट है। मार्च की पेंशन पेमेंट पर लग सकती है रोक, और ख़ासकर जो ये एक लाख साठ हज़ार pensioners हैं इनकी पेंशन पर रोक लग सकती है। इनकी पेंशन पे किस तरीके से रोक लग सकती है, किस वजह से ये नोटिफिकेशन जो है इन एक लाख साठ हज़ार pensioners का निकाला गया है। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे इसके बारे में और किस तरीके से जो है ये अपना जो पेंशन पर रोक हटा सकते हैं। तो दोस्तों, इसका ऑलरेडी नोटिफिकेशन निकल चुका है और इस नोटिफिकेशन में आप डिटेल में देख सकते हैं कि क्या मेंशन किया गया है और कहाँ से नोटिफिकेशन आया है। दोस्तों देख सकते हैं ये है non submission of annual identification life certificate, और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये लाइफ सर्टिफिकेट जमा करना। और जिन लोगों ने नॉन जिन लोगों ने अभी तक सबमिट नहीं किया एनुअल आइडेंटिफिकेशन लाइफ सर्टिफिकेट, इसमें pensioners और फैमिली pensioners दोनों हैं। एक मीटिंग हेल्ड हुई थी in the office of CGDA, वो 22 फरवरी को हुई थी। और हम किस लिए बोल रहे हैं एक लाख साठ हज़ार, क्योंकि उसमें हाईलाइट किया गया था कि approximately one lakh sixty thousand pensioners of three services have not uploaded the annual identification digital और मैनुअल। ना ही उनका जो है sparsh में आधार कार्ड से लिंक्ड है। और out of these forty five hundred pension belong to Indian air force. दोस्तों, मेन चीज़ है कि आपका जो भी पेंशन मिलता है वो आपके एनुअल लाइफ सर्टिफिकेट सबमिशन पे मिलता है, और इसमें जो है वन लाख सिक्सटी थाउजेंड ऐसे लोग हैं जिन्होंने नहीं कराया। Need to be uploaded at the earliest, failing which, और अब एक बार फिर से नोटिफिकेशन निकाला गया है और इसमें साफ-साफ कहा गया है इसको जल्द से जल्द आप अपलोड कीजिए, नहीं तो इस मार्च महीने महीने की पेंशन जो है सीज हो जाएगी। और date has been making all of the efforts to help the sensitive pensioners. जो डीटी है वो अपने पूरे एफर्ट्स कर रहा है जिससे कि जो है इसको सेंसिटाइज किया जा सके SMS and by website. तो दोस्तों, एक बार फिर से बहुत इंपॉर्टेंट खबर है और ख़ासकर मार्च की पेंशन को लेकर, और स्ट्रिक्टली बोला गया है कि अगर ये काम नहीं होता तो मार्च की पेंशन को रोक लगा दी जाएगी। दोस्तों, ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट सभी pensioners के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.